परबात करते हैं बार और बारिश की कई राज्ये देश के जो जल संकर से जूज रहे हैं लोगों की टेंशन बढ़ा दी है बार और बारिश ने कि अब आखिर करे तो करे क्या क्या क्योंकि लाइफ लाइफ लाइन पर ब्रेक लग गई है उधर मौसम भागने भी कह दिये सेलाब का कहर बरसात बहिसाब मुसीबत मुसलाधार गली गली पानी टाफू बने गाओं और डूबे खेत खलिहान आसमानी आफ़त के चलते देश के कई राज्यों में सेलावी संकट पैदा हो चुका है लगातार हो रही मुसलाधार बारिश ने एक बार फिर से लोगों की टेंशन बढ़ा दी है क्योंकि कहीं लाइफ लाइफ लाइन पर ब्रेक लग शुका है तो कहीं अंडर पास पानी पानी है दूर दूर तक पानी और बीच में मकान तस्विने गुजिरात के जुनागड की है जहां असमानी आफ़त के आगे जिंदगी बेवस है लगातार त पानी पानी है लाइफ लाइन यानी रेल सेवा ठप हो गई है और भाक्ति दोड़ती जिंदगी ठप नवी मुंबई के CBD बेलापुर इलाके में घुमने गे 50 से ज्यादा परेटरक पानी में फस गय थे फसे विस सभी लोगों को पुलिस ने सुरक्षित बाहर निकाला गु पुरम में भारी बारिश से निचली बस्तियों में पानी भर गया है जिला प्रशाजन के मुतावि 11 मकानों को नुकसान और एक की मौत हुई है यूपी भी बारिश और बाड़ की मार से अचुता नहीं है हाली में शाजापूर में बाड़ और बारिश के मार से हालात बहत खराब थे अब रहत बचाव और लोगों की परिशारी को दूर किया जा रहा है और सर्वेगा कार भी बहुत तेजी से चला है प्रिशाशन लगा हुआ है हर गरीब आदमी की मदद के लिए हमाई सरकारत पर है इधर मौसम विभाग की माने तो बारिश की मरमानी से लोगों को अभी रहात नहीं मिलने वाली है या लोगों की मुसीबत थमने वाली नहीं है बिर रपोर्ट रिपाब्लिक भर गर्जबाब में एक घी के गोदाम में लगी भीशना गोदाम में रखे गैस सिलिंडर में ब्लास्ट से लाके में मचो हड़कां दमकल की कई गाड़ियां आग बुजाने की कोशिश में जूटी लगिंपुर्कीरी में इलेक्ट्रोनिक्स की दुकान में शॉट सर्किट की वज़े से लगी आग लाकों का सावान जलकर हुआ खाल कड़ी मश्रकत के बाद पाए गया आग पर काबुए महराज के पालगर में दवा निर्मान कंपनी में लगी भीशन आगा इतनी भीशन के दूर से लपते देखी जासे इंथी दमकल की छे गाड़ियों ने जैसे तैसे साग को काबू किया किसी की हतात होने की फिलाल कोई खबर नहीं थी कि अल्मोरा अल्दवानी हाइवे पर अन्हें ठोकर सड़क पर पल्टी के मुख की बस यात्रों मची चीक पुकार हाथ से में साथ यात्री जखमी चार लुकू की हलत गंभी शाजापूर में पुरानी रंजिश को लेकर महिलाओं में जमकर हुई मार पीट पुलिस में सभ सब्सक्राइब यह पूरी घटना दिलिक राइम ब्रांच ने स्टेट लेवल बॉक्सर को किया ग्रफतार प्रॉपर्टी विवाद में मा को गाली देने से गुसाए बॉक्सर ने चाचा पर चलाई थी गोली लंबे समय से परार चल रहा था आरूपी राजिन नवी मुंबाई के CBD बेलापुर में इतने लोग फसे घूमने गए थे पचास से जाता परचक पुलिस कर्मी और इस अभी परचको को पकिया प्रेस्टी मतरप्रदेश के बढ़वानी में पहार गिरने से पहार के जरने में डूपने से हुई मौत दो बाइक पच्छे दो घूमने के लिए निकले थे पुलिस मामनी की कर रही है चांदी उतरपदेश के बाद अब पच्छे मंगाल में ट्वेन हाथसा हुआ राना खार्ट में पट्री से उत्री माल गाड़ी हाथसे के चलते रूट पर ट्वेनों का आवाग मन प्रभाविश्ट गुआ जमुकश्मीर के रियाजी में बड़ा सड़क हाथसा हुआ बिड़्डा गाव में विकाबू पिकप गाड़ी दो सो पीक नीचे गहरी खाए में गिरी हाथसे में तीन लोगों की मौथ एक गंभी रूप से जखनी अब बाद इस वक्त की बड़ी खबर की बड़ी खबर यह है कि जो बाइडन चुनाब नहीं लड़ेंगे पत्र लिकर उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वो चुनाब नहीं लड़ेंगे बाइडन ने पत्र लिक कर इस बात का अलान किया आपको ये भी बता दे के बाइडन के स्वास्ते को लेकर सवाल उठे थे देमोक्रेट्स पार्टी में बाइडन का विरोध हो रहा था लगातार बाइडन ने कमला हरिस का नाम आगे किया यानि बाइडन ने सरेंडर कर दिया है उधर ट्रम्प लगातार प्रचार कर रहे हैं अपनी जीत का दावा कर रहे हैं और बाइडन सरकार पर लगातार निशाना साथ रहें लेकिन इसी कड़ी में आप बाइडन ने चुनाब नहीं लगने का फैसला किया है और ये कहा है कि पार्टी के हित में मैंने ये फैसला लिया है लगातार बाइडन का विरोध भी हो रहा था उनकी पार्टी में और उनके स स्वास्ते को लेकर भी उठ रहे थे सवाल पर इस बीच एक और बड़ी ख़बर आपको बता दिए बड़ी ख़बर जम्मु कश्मीर के गुंदना से आ रही है जहांपर सेना के पोस्ट पर आतंकियों ने हमला किया अला कि उस हमले को सेना ने नाकाम कोशिश की गई है आतंकियों की तरफ से राज़ारी के गुंदना का ये मामला है जहांपर हमला करने की कोशिश की है हमले को जवानों ने नाकाम कर दिया मुटबेड में 2-3 आतंकी फसे है दोनों दरब से लगातार फारिंग का दोर जारी है राजारी के गुंदना में यह हमला हुआ है आतंकी उने सिना की पोस्ट पर किया हमला हमले को जवानों ने नाकाम कर दिया मुटबेड में ये बता जा रहा है कि दो से तीन आतंकी फसे हुए है लगातार उनको घेरा हुआ है और मुटबेड जारी है दोनों द्रफ से फारिंग का सिलसला बना हुआ है नमस्कार आप देख रहे हैं रिपब्लिक भारत और मैं हूँ आपके साथ गायती शर्मास सुबा के 6 बच चुके हैं तमाम बड़ी खबरे आपको बताएंगे बताएंगे आपको किन बड़ी खबरों पर रिपब्लिक भारत की नज़र रहने वाली है और शिर्वात साथ बड़ी खबरों के साथ अब implement भी हो रहा है, तो वहीं आपको बदा दे, आज से बज़ट सत्र का आगाज भी हो रहा है, विपक्ष ने कमर कस लिये, तो महीं सरकार भी विपक्ष के तमाम सवालों का जवाब देने के लिए तयार है, उधर आपको बदा दे, जो बाइडर ने सरेंडर कर दिया है, कमल मामला सुप्रिम कोर्ट जाप पहुंचा है, सुप्रिम कोर्ट में इस मामले को लेकर सुनवाई होनी है, उधर शोभा यात्रा को लेकर सक्त पैरा है, हर्याना में आपको बता दे, क्योंकि आसिकावड यात्रा की शुरवात हो गई है, शोभा यात्रा महा निकाली जाएग यह शुरुबात हो गई है कावड यात्रा की भी आस से आपको बता दे सावन की शुरुबात हो रही है और इसी कड़ी में देश बर में आसे सावन शुरू हो गया है तमाम जो मंदिर है वहाँ पर भगवान शिफ को जलाभी शेक करने के लिए अब लंबी-लंबी कतारे लगन भी शुरू हो गई है तो आपको बता दे आसे सावन की शुरुबात हो रही है और इसी कड़ी में शिवालियों में हर-harm महादेव की गूंज भी सुनाई देगी शिवालियों में पूज आर्चना की जा रही है जल और डूद से बाबा का भीशेक किया जा रहा है शिवालि में शुरुदालू कावड यात्रा लेकर भगवान शिव का अभिशेक करते हैं प्रभु की सेवा में और भाबो मंदिर है क्या का जाए बाबा की दर्वार की महिमा का कुछ बढ़ना नहीं किया जा सकता यहां बोले बाबा की दर्शन करने आया है बोले बाबा की दर्शन करने आया है कि मैं मलब यहां पर सावन पूरे ही आता हूं मतलब 40 दिन कोशिश करते हैं कि बोले बाबा के दर्शन हो जाएं जय बोले जी आज बाबा महाकाल के अदबूत दर्शन सावन के प्रतम दिन सोंबार के दिन हमें प्राप्त हुए है और एकी अदबूत एसा रोंगते कर देने वाले दर्श एसा लगता है कि साक्षर बाबा महाकाल ही दर्शन दे रहे हैं सामने बहुत अच्छा सोचा भी नहीं था उससी बहुत अच्छा मैसुस हो रहा है बाबा महाकाल के साक्षर दर्शन सामने तो ये तीन तस्वीर हम आपको दिखा रहा है देखे मद्रपिदेश का उजयन मंदिर बाबा महाकाल का जलाभी शेक उसकी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं दिल्ली में भी लगातार हर-हर महादेव की गुण्च शिवालियों में सुनाई देरे भक्तों की लंबी कतार वहाँ पर भी बाबा शिव को लेकर लगातार भारी उत्सा श्रद्धालू में साथ तोर पर देखा जा रहा है और ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं देवगर की जहाँ पर मंदिर में बड़ी संख्या में श्रद्धालू पूजा अर्चना करने के लिए पहुंच रहे ह और उतर नेम प्लेट का जो विवद है वो सुपरिम कुर्ट पहुंचा है एनजीओ की तरफ से याचिका दाखिल की गई है याचिका में योगी के आदेश को रद करने की मांग की गई है सुप्रिम कोट आज इस मामले की सुनवाई करेगा तो जो कावर यात्रा रूट है वहाँ पर तमाम जो दुकाने हैं उसको लेकर आदेश जारी हुआ है योगी सरकार की तरफ से कि सभी जो दुकान मालिके अपने असली नाम की प्लेट लगाएं अपना असली नाम लगाएं दुकान के बाहर वाकायदा मुबाइल नमबर रखें उसको लेकर सियासत चुरू हुई लोग इस मामले को इस आदेश को एकसेप्ट कर रहे हैं लेकिन वहीं इस आदेश की खिलाफत भी हो रही है और इसी करी में NGO की तरफ से याचिका दाखिल की गए ये कहते हुए कि योगी सरकार के इस आदेश को रद किया जाए तो योगी सरकार ने कावड यात्रा मारगों पर पढ़ने वाली दुकानों पर मालिकों के नाम और मुबाइल नमबर लिखे जाने का आदेश दिया है इसे लेकर विवाद शुरू हो गया है अब ये मामला सुप्रिम को जा पहुँचा है NGO Civil Rights ने याचिका दाखिल कर आदेश को रद करने की मांग उठाई है ये पूरा मामला क्या है याचिका में क्या कुछ कहा गया है और क्यों योगी सरकार किस आदेश को रद करने की मांग उठाई है याचिका के जरीए इस रपोर्ट में आपको लिखाते हैं मामला चाहे कुछ भी हो लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं